गुड़ी इबनिंग एब्रिवान, आमी जी ट्यू HSLC, डेट मीन्स, क्लास 10 और 1999 सोनर परा स्टार्ट कोरी, 2020 सोन लोई अहा जिमान बोर भायसेंस आसे खैबोर आमी एटार पिसोट एटा धुनिया कोई प्राक्टिस कोरी आशू, गोठी के आजी क्लास आमी प्राक्टिस कोर 2003 अहा आरू 2004 अहा भायसेंस केटा आमी एट धुनिया कोई प्राक्टिस कोरी आरू यार आगर भायसेंस बोर आमी आगर क्लास आट कोई शू, जोदी तुमा लो कर कुणो भाय एटिया लोके खैबोर क्लास वान आई, तेने हले क्लास बोर ओर लिंख माई एक्कान वीडियो 2003 अहा प्रोथम क्वेशन आटू हाए, भालरे साबा, क्वेशन टो होल, आ डॉक्टर इस एक्जामीनिंग धी पेशन्ट, I repeat the question once more, आ डॉक्टर इस एक्जामीनिंग धी पेशन्ट, so तुमा लोके तुमा लोके आगर क्लास वायसेंस कोरिया ही साए, गोटिके एटो हाटो तुमा लोके बुजिवा पारिशा, जे question to active voice हो दिया हाए, कारण पोठमाद आमाग जानीबा लागी बा, question to active हो दिया हाए, पेशिवा दिया हाए, टार बिशो साब्जेक्ट भार्व अबजेट खीनी उलियाई नभू लागी बा, so याट कुवा हाए, जे डॉक्टर जने पेशेंट अग अठार रुगी जनाग बा बेमारी जनाग सिखित शा कुरियाँ है, एक्जामी अठार चुवा सिटा कुरियाँ, so we understood that, this is an active voice, एत्या मी पैसेब लोचेंज करीं, so पैसेब लोचेंज करीं, so पैसेब लोचेंज करीं बाले तुमा लोके तो नियम बॉर जा मैं आगर क्लाजबो ओतो गोई सुलू एटिया कोई दियो जोडि तुमां लोकार सब्जेक्ट भार भुल अबजेक्ट धडिलो अते टियो लोकार किब प्रब्लेम हाशे नहाले टेनुक वाद हार नर वीडियो में अल्ड़ी बनाइ दीशु एक्यान वीडियो देस्रिप्शन आट आटाशे तुमा लोके साहलोब पारिवा जो एको होल अब्जेक्ट इस इस धा भर्व and इससाब्जेक्ट उब्जेक्ट शाब्जेक्ट बना धिमा मि धीपेशेंट अचे गोतीगा मि धीपेशेंट लेखिलू दि पेशेंट, ओके, येटि आजम्या सब्जेक् लिख़त्षाइब की और प्र प्र प्रज़न है, खट्दा आयर मनुद्र रखिवा, पैसिव ब Repevay, सब्जेक् लिखाइब कीग्वार प्र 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 प्र? ₝यर्ड, खेटो। पाम हमी question और जीतु tense दिया आशे और जीतु tense और question टू लिखा आशे खेटु tense और helping verb आ to be verb टू लिखीबो लागीबौ एखिन मनोर राखीबा तो तेने हले की कोरिबो लागीबौ question और tense टू धोय लगो लगीबौ जो दी कुणो अटा sentence और tense डोरीबौ लगा हाए तेने हले की कोरिबौ लागी question बारू sentence टू जीबौ भार्ब दियाशे खेबौ राखीबौ लागीबौ so एई sentence टू आमें दिखा पालू एट्टू sentence आमें दिखा पालू is verb दियाशे और भार्ब भीफो दियाशे that means आमें भूजा पालू जी एटू हल प्रेजेंट टेंसर आरो भार्ब लगाट जेट्या आयाए जी जो होई ठाके एनुकवा condition तेट्या एटो प्रेजेंट कंटिनुआ स्टेंस बुली कोवा हाए so तोमा लोको हाटो निस्वा भूजीवा पारिशा this sentence has been given in present continuous tense so present continuous tense or to be about to whole am isar so the patient लोगत is habo am or are not habo तोमा लोको हाटो निस्वा जाना so एकिने ता आनाठा कोटा तोमा लोको मनोट पलाइदू जेने कुवा continuous tense जोडी होई है तो present continuous past या future जी कोना continuous जोडी होई तेने होले to be about to लिखार भीशा याट बिंग लिखीबा एकिने कोटा मनोट राखी मा तारू पर यो एईबर passive लोग चेंज कोरा निदिस्ट एटा कोई गठन आसे गठन बर मा अगर क्लास अट कोई देशो है बो तोमा लोके साहिलोबा so the patient is being एटी या बिंग लिखार पीशोग भारभा ठाथ फाम लिखीबा लागे according to the structure so में प्रप्त की दिया हसे याद एग्जामीन दिया हसे I am extremely sorry examining spelling तो याद रांग कोई लिखाएसे मा खुद्द अग लिखी दिया सू this is the right spelling right word एटी एग्जामीन अगट भूल कोई लिखाएसे that's why I am extremely sorry so एटी एग्जामीन मा लिखी दिलो so the patient is being एटी एग्जामीन अग्जामीन जितो भारवत थाट फ्रम अभा है तो अग्जामीन yes this is the third form so the patient is being examined एटी भारवत थाट फ्रम लिखाएसे बाई प्रेपोजिशन लिखी बलागे so बाई प्रेपोजिशन लिखी लू तुमा लोके मनद रखी बाँ केबल बाई प्रेपोजिशन लिखी लू पाकी भारविशा बाट बलेक बलेक प्रेपोजिशन हबो पारे खेबर मा अग्रोक्लास होट कोई दिशो एटी एटी आजी subject ठाकी बाँ खेटो अबजेक्ट होई जाई याट So, subject दिया से, Doctor दिया से, गोतिक हमे ए doctor याट लिखी लू So, this is the correct answer मौ अबार answer तो पोहिट लीशो The patient is being examined by a doctor This is the right answer तुमा लोके भाल्रे माल रखीबा तुम्हा लोके जोदी विश्वरा तुम्हा लोके याटो फूल स्टप दिवो पाड़ा एकिन नी लिखीलो होए तुम्हा लोको साजेस्ट कोएं तुम्हा लोके एग्जामेनेशन अध बाई डॉक्टर तो लिखी बन डालागे कारण एकिन ये जा याट की को आएशे देख दिखी चा लोके छी कोरी बोड़ा ये जा बन ऑवसाजेट टो ऊ होऊ रोगे ये जा लोके खोड़ा लोके भाउगेने ने बाई ऍ होकोड़ा फूल्हा घ़ due to dosem means the patient is being examined this is the right answer तथब यह जोदि तुम्हा लोग के भूलत बाई डॉक्टर लिखी दिया तथब यह खुद्ध हबो कि इन्टो भूलना हबो कि इन्टो यह राखी दिले 100% हुद्ध हबो तुम्हा लोग के आनेटा आइडिया दिद्यू जोदि तुम्हा लोग कर question paper और the patient is being examined इन्टो यह दिया थाके बाई डॉक्टर ना थाके तुन्हे हले एक question पेसिब दिया आसे और पेसिब पर आक्टिव लोग चेंज कोई बोलागी बो ते यह subject प्रवाज़न आसे subject यह दिया थाके ले तुम्हा लोग के भालडरे पोहिल अबा तर बिशोद देखी बाई की object हबो पारे तो एने कोई question थाके ले यह द की हबो बाया doctor हबो ते ती doctor तो धोरी लोग मामी पोठ्ध मा तर बिशोद दोक्टर यह दा ही subject हबो सो मुआ अखर कोरे सु तुम्हा लोग के हटो बुज़वा पारे सा जोडिकी बा question query थाके तेने हलो comment box थाके लोग मा निस्वा हमादान कोरे बला सेस्टा गरें तेने हलो मा याटिया second question लागवाई जाओ question लोग मा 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 लो a subject right so where we will get the subject the subject is after the by preposition so this is a very simple and easy sentence so first we need to write here subject so in this sentence the tiger is the object so the tiger will become here the subject now i have written here the tiger sorry the hunter it is not tiger the hunter okay now we have make we have met the hunter as subject here i am hunter to subject bona ndilu ehtiya jayi tu mein passivar pada active loe change koriya shu gotti ke tumma loke hai to ekini bhaal doore jana jay kuno ehti sentence jayi ame passivar pada active loe change koreem tehtiya ki tensor likhibo laghi ba ba kene koa gothan or likhibo laghi ba sinta nga kori ba it's so simple very easy hai tumma loke object to subject bona ndilu ehtiya tarbisa tumma loke dekhhi ba jayi passive voice to ki tensor likhi haase that means ehtu passive voice ki tensor likhi haase karan khe tu tensor gothanot ame active voice to likhi deem so now we go to the passive voice and we understood that this sentence has been written in past indefinite tense so maa punnare ba tumma loka manatplai diyo jay tense find out kori bole haale first you need to find out the verb of the sentence so sentence to bhaabtu dekhiba bhaabtu dekhar pisa da tumma loke ki tensor likhi haase khai khine bujiba pariba so ame dekhil loe jay passive word kora ase vas diya ase vas to past indefinite tensor hai now we understood that this sentence has been written in past indefinite tense and according to this structure and rules we have to write this active voice into past indefinite tense also so for writing this sentence into past indefinite tense we have to write first subject then the bhaab form and then and then this object so the subject is the hunter and now we need a bhaab here in this sentence the main verb is killed and we have to write here killed so this is the second form of this main verb now we uh we are going to write this sentence into past indefinite tense so the hunter killed okay sikari jone marisil kag marisil yad kag mara kata koa hoi se the tiger was killed by the hunter the sikari jone or dara tiger to mara hoi se the tiger ok mara kata koa hoi se so ki hapo the hunter killed sikari jone marisil kag marisil the tiger so simple tijer yes so i ame likhilu the hunter killed the tiger subject likhilu bhaab likhilu then object likhilu so i ame liahat the question to baki ekwae diya nahe extension isha bot baki ekwae diya nahe so i ame iate full stop eeta di de de deh dihlu so i hope tu maalok kaya bhujiwa paari sa i ame passive voice to actively change kwae di dehlu अरो एटो खुद्ध हाई गोल, सो मैं आको तुम्हा लोको कोई दू किभा question query ठागले तुम्हा लोके निस्वा मा खुदी मा वार्सवान मा नमबाद दिया से, आरो एकिने तुम्हा लोको आख आनाटा कथा जनाए दियू, इजे आमी जी एट्टु HHLCR 1999 परा स्टार्ट कर पुद्धान पर लास्ट लोई जीमान पर वाइसेंस दिया से, हकुलो बर वाइसेंसर आंसर बुरोर मौई एकान धुनिया कोई PDF फाइल बनाए दिशू, आरो फाइल खन मौर, फाइल खन मौर वेबसाट अट मौर अबलोड कोई दिशू, इटो वेबसाट होल www.graduallearning.com, इ रिपोर राइटिंग, रिपोर राइटिंग, अरो बाकी जीबो राइटिंग आसे, एसे राइटिंग, तैर प्सद फुद्ध क्वेश्ट आंसर, इंपॉर्टेंट क्वेश्ट अंसर, सो गुटाई बोर एकुद वेबसाट अबले असे, तोमा लोगे तार पर आडाव डा This is the question has been given in the year 2004, 2004th this question has been given So अगर निशना कोया अमें अमें प्रक्टिक करेंग, तुमालो के हाटा बुजवा पारिशा First अमें की करेंग, First we need to find out its form, active form और passive form The question to active what दिया आशे ना, passive what दिया आशे So तुमालो के हाटा बुजवा पारिशा आए, जे question to active what दिया आशे So it's a active voice, आमें की घुजा पालो, it's an active voice, ठीक है से? So passively change कोई ले की कोई बोलागी बो, क्वा सुन, अगोर निसना कोई, object हो finite कोई बोलागी बो, object हो subject बनाटी बोलागी बो, So a sentence होट की दिया है, the window panes are this object, so object हो आमें यार लिखी दिलू, the window panes, Simple होट, just, तुमालो के relax होट, भालर सिन्टा कोई बा, examination होलो, टर्विशाथ, subject, object, भालर सिनाक्तो कोई बा, and टर्विशाथ, टेंस अनुखरी तुमालो के change कोई बा, खुद होट बोलागी बो, So the window panes लिखी लू, okay, window panes लिखी लू, एट्रिया की कोई बोलागी बो, So question to key tensor diya So yes the subject diya se plural number the window panes diya se गट्टिके subject जोडी पुल्णान नंबर हाए तेन हाद always we have to use their where as helping verb so we have to write here where तुमालोके subject लिखिला तर भीसोट तुभी भाब जितो वास्वेर प्रजोनाई हाईट्वामी लिखी दिलू so वास्वार लिखार भीसोट एट या भाब ठाट फां लिखी भालागी बाँ So, की लिखे लू लू दे वेंडव पेंड़ ब्रोकेन एति या की आसा मेंसके निकी होल जे वेंडव पेंड़ भंगा हैसील एतके क्रवाड़ा भंगावेबो So, डाला हब दो काने हम याड की लिखे दू भाई लिखे दू टर्बिशा जिस सब्जेक ठाके है, हेड़ दो भनाय दो या सब्जेक ठाके है सम भाईस, ज़ो वोगईस, आई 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 होवे तोमालो कहेँ पारी सा, अईबर क्वेशन खाब है एजेए आई है, पफाइनल यार एग्जामिनेशन लाग जीबर क्वेस्टेन अखे है बर एजीए ठाके ताप ना ठाके आसार तो एबार पोहीड इसो धी वेंड़ पेल्गा वेयर गेट वेंड़ पेंड़ेंड बाइस वाइस दीट मुट टूमारां कोई लो। एती आम नेक्स्टे क्वेशन लो आगोआ जाम। प्रप्रषे कुलेक्षंट से जीक्षें लुवर्ड खेच सीज़न से लुवर्ड खेचनर क्वेसिन डीशना टू है। they have completed the work so simple हाई एबो question class 10-0 this is easy question हाई so they have completed the work एटो object हाई आरो question तो अब एक्टीब लिखा आसे तुमा लो के बुजिये पाईचा हाटो so अमें पैसी बाट की कोईलो पोत्र माद subject लिखी दिलू the work एटो object हामी यार लिखी दिलू the work लिखी लू एटो अगर निशना को तुभी भर्ब लाखी बो तार बावे आमाग टेंस तो धोईलो भर्ब लाखी बो की टेंस हो लिखा आसे so एकनी होल तенस है जोषा है जोर। हवार्ब लिखी भरब लथाद फिर लू झालों के निशाज जाना जोदि कुना शानतेंस हो subject ल भरब लथाद भर्ब ल॥ाद लिखी नीशना को घोलो पुजी बॉज़ पार्ब लू दिया कोनी याठा इता आमें तर्द बिस लिग थाठ परस़न सिंगूलर नंबर हाय गोट 기대 के हास लिख़लू पूलरल नंबर होले आमें हाब लिखीलू हाय आऊ टारविश्माश् the work has been completed now we have to write here by prayer position and then subject will become here object and in the sentence the subject is they and here will be object as them so this is the object so The work has been completed by them this is the right and correct answer so my dear student मा या साइटा क्वेशन दिया हसल अल्ड़ी क्वेशन साइटा मा कोई दिलू 2002 दुटा हसल अन्फरा दुटा हसल याथ हेख़द एटा क्वेशन मा लिखिशू एटो 2004 ग्वेशन नहाय एटो 2005 और मा लिखिवले पाहरी ग्वेशन लू 2005 और क्वेशन हाय तुमा लो पाहस बीन का हसकाम इन ले यार 2005 और एटो क्वेशन हाई से और एटो क्वेशन तुमा लोकोर हो माख ठाकिल तुमा लोके एक क्वेशन दा आंसर कोड़ी पलाई मोर वार्ट्सप नमबार न होले तुमा लोके कमेंट बोक्स दांसर दिबाप पारी बाँ मैं से कोई तुमा पाहरी जाबा, ठीक है से पाहरी ना जाबा, so next class होद आमी 2000 फाइबर परा स्टार्ट कोईँ, एने को ही आमे 2020 लो के प्राइक्टेस कोईँ, so तेने होले मुआ याते हेक कोई दिसू, जोदी class तो तुमा लोकर भाल लागी से, जोदी class तो परा तुमा लोकर कीवा ग्यान अर् ठीक है से, so dear student माई याते राखी दिसू, आमी नेक्स क्लास होद पुनर कोटा पाती, तो आज लेके एखी निये, thank you, have a good day.